जानते हैं, मैं कहना चाहूंगी कि मैं जानती हूं कि आप में से कई लोगों की जिंदगी में घाव देने वाली चीजें हो रही हैं। आप में निराशा है, आप में चूर उम्मीद और इच्छाएं हैं, पर मैं आपका बस उत्साह बढ़ाना चाहती हूं। यहां पर परमेश्वर की आपके लिए एक योजना है। परमेश्वर ही आपका जवाब है। शायद आपको महसूस हो कि आप परमेश्वर से निराश हो क्योंकि आपने उनसे कुछ मांगा या किसी चीज़ की प्रार्थना की और उन्होंने वो पूरी नहीं की, पर जानते हैं परमेश्वर की योजना हमेशा हमारी योजना नहीं होती और उनके तरीके हमारे तरीके नहीं होते और उनका समय हमारा समय नहीं होता। और मैं बस चाहती हूँ, मुझे बस लगता है कि आपको सचमुच उत्साहित करूँ कि परमेश्वर ही आपका जवाब है और उनके वचन ही आपके जवाब हैं। यहाँ बात परमेश्वर से मदद मांगने की नहीं है, यहाँ वचनों को सीखने की बात है, क्योंकि आप परमेश्वर के वचन नहीं जानेंगे तब परमेश्वर के तरीकों को कैसे समझेंगे। और यीशु ने कहा, मैं हूँ रास्ता, सत्य हूँ और जीवन भी, परमपिता तक मेरे जरिए ही पहुंचेंगे। और ईमानदारी 35 सालों में मुझे पता चला परमेश्वर के वचनों का निष्ठा से अध्ययन करके कि पवित्र पुस्तक में आपकी हर एक समस्या का समाधान है। और मैं बता सकती हूँ उसमें आपकी हर एक समस्या का जवाब मौजूद है। और मैं बता सकती हूँ, भले ही आपके जीवन में जो चल रहा हो, परमेश्वर का आज्ञा पालन ही जवाब है आपकी हर समस्या को एकदम ठीक करने का। परमेश्वर की आज्ञा का पालन ही आपकी हर समस्या को ठीक करने का तरीका है। परमेश्वर आपको कुछ भी करने को नहीं कहेंगे अपने वचनों में, ना ही अपने मन में डालेंगे कि करो या मत करो, जो आखिरकार आपके लिए श्रेष्ठ होगा ही नहीं। तो मैं बस आपसे विनती करती हूं कि हार न माने, आगे बढ़ते रहें, परमेश्वर को घाव चंगा करने दें और बढ़ते हुए एक परिपक्व मसीह धर्मी बने जैसा कि परमेश्वर चाहते हैं। कभी कभार हमें अपनी जरूरत और मांग को अपने दिमाग से निकाल देना चाहिए और हमें परमेश्वर से पूछना चाहिए कि किसी और के लिए हम क्या कर सकते हैं। मेरा मानना है कि दूसरों तक पहुंचना भी अपनी जिंदगी में चंगाई लाता है। क्या कोई यहाँ कहेगा आमीन? तो मैं शक्ति विचारों की श्रृंखला को सप्ताहांत में सिखा रही हूँ। यह है मेरी किताब शक्ति विचारों से। ये बस सिखाती है लोगों को कैसे सोचा जाए। मैंने एक और किताब लिखी है, नाम है दिमागी रणनीति, 15 साल पहले, जो लोगों को सोचना सिखाती है। मेरी ये किताब 12 विशेष क्षेत्रों में जाती है और मैं ये किताब दिमागी रणनीति से खुश हूँ, जहां पर इसमें बातें हैं उद्देश्य से सोचने की। इसमें सोच सत्र की बात कहती हूँ और दरअसल हर रोज समय निकालने की भी, जो कि सवेरे भी हो सकती है। मेरी राय में सवेरे सर्वश्रेष्ठ होता है क्योंकि इससे आपका दिन सही शुरू होता है, पर दिन का कोई भी समय हो सकता है। बैठ के उद्देश्य की बातें सोचने का वक्त निकालिए, अपने दिमाग को नया बनाइए, परमेश्वर के वचन को अपने चेतन और अवचेतन में गिरने दीजिए, जिससे सोचने का ये नया तरीका आदत बन जाए कि जिंदगी में कुछ होने लगे, तब आपकी प्रतिक्रिया एकदम अलग तरीके की हो, जिसे पिछली रात हमने अपने पहले शक्ति विचारों को सोचने और जोर से बोलने का अभ्यास करें जो आपका हिस्सा बन जाए। मैं यीशु की शक्ति के जरिए जो भी करना चाहूं कर सकता हूं। जैसे भी जिंदगी बीते उसे मैं मसीह की शक्ति के जरिए संभाल सकता हूं। खैर, वैसा अगर सोचने में काफी समय बीत जाए तो वो मिलेगा जिसकी आपको उम्मीद नहीं थी। वैसा कुछ जो शायद निराशा या झुंझलाहट पैदा करे, ये कहने की बजाय ओ नहीं, मैं इसे और सहन नहीं कर सकता, आपकी आत्मा से सबसे पहले यही आवाज निकलेगी, मुझे जो करना है उसे मैं मसीह की शक्ति के जरिए कर सकता हूं। तो, तो अब तक हमें बारह शक्ति विचारों में से सिर्फ पांच ही मिले हैं। वह ऐसे हैं कि मैं मसीह के जरिए जिंदगी में जो चाहे कर सकता हूं। परमेश्वर बिना शर्त के मुझसे प्रेम करते हैं। बहुत ही अहम, जो यहाँ पहली बार आए हैं, काश मैं उनको अच्छी तरह से समझाना चाहती पर वो संभव नहीं है, इसलिए हम ये संदेश रिकॉर्ड कर रहे हैं कि मैं डर में बिल्कुल भी नहीं जीऊंगा। मेरा नाराज होना मुश्किल है और माफ करना जल्दी आता है। लोगों से प्रेम है और उनकी मदद में आनंद है। काश एक और बताने का वक्त मेरे पास होता, पर नहीं है, क्योंकि मुझे खुद लगता है कि दूसरे लोगों को प्यार करना सीखना एक बहुत ही महत्वपूर्ण बात है जो करनी चाहिए। हमें ये नहीं भूलना चाहिए जो यीशु ने कहा, एक नई आज्ञा मैं तुम्हें देता हूं, तुम आपस में भी वैसे ही प्रेम करो जैसे मैं तुमसे करता हूं। इसी से सब मनुष्य जाने कि तुम मेरे चेले हो। लोगों से प्यार की बात जो मैं सवेरे कर रही थी उसे खत्म करने के लिए मैं उत्साहित करूंगी कि आप पहचान के तीन लोग चुनें या जीवन में जिनसे व्यवहार रहे। हर दिन तीन लोग चुनें। जब लोग खत्म हो जाएं तब पहले तीन को पकड़िए और हर दिन जब बैठें एक बात को सोचिए जो उस व्यक्ति में पसंद है और उसे जोर से कहें। दिन भर में वैसा तीन या चार बार करें। फिर अगले दिन तीन और लोग लें। एक बात हर व्यक्ति के बारे में एक बात तो आप सोच सकते हैं, सभी जानते हैं कि आप आमतौर पर बिना कोशिश किए ये कर सकते हैं। हमें उसके लिए कोशिश भी नहीं करनी। हमें जो पसंद नहीं है वैसी गलतियां हम एक से ज्यादा निकाल लेते हैं।
मैंने खोजबीन की है कि अगर मैं ये काम परमेश्वर के तरीके से करूं तब उसे मुझे उद्देश्य से करना होगा। मैं गलती से उसके होने का इंतजार नहीं कर सकती, मुझे वैसा उद्देश्य के साथ ही करना होगा। कभी-कभी मैं सुबह में बस अपनी कॉफ़ी तैयार करती हूँ, जो मैं उठते ही कर लेती हूँ, अपना चेहरा धोती हूँ, दांत ब्रश करती हूँ, अपना टेलीफोन निकालती हूँ, उसे साथ ले लेती हूँ, क्योंकि प्रभु जाने किसी ने कॉल किया हो तो मैं उसे मिस नहीं करना चाहती। आप लोगों की तरह अपनी कॉफी बनाते समय सुबह-सुबह कई बार अलग-अलग लोगों के बारे में अलग-अलग विचार आते हैं। बातें जैसे मुझे ये पसंद नहीं और वो भी पसंद नहीं। आप में से कितने जानते हैं कि शैतान सवेरे ही आपके दिमाग में कूदकर आपके दिल को अपने वश में करना चाहता है? मेरी राय में, क्योंकि नींद में थोड़े होते हैं और जरा से बोझिल भी, वो फायदा उठाना चाहता है, क्योंकि उसे नहीं लगता कि आप उस वक्त आक्रामक होके। खैर, कॉफी के बर्तन को पकड़ते सुबह खड़ी रहती और जैम लिए कहती हूँ, चुप रहो। जो व्यक्ति मुझे पसंद है मैं उसके बारे में बुरा नहीं सोचूंगी। तो ये और बेहतर होगा अगर आपके दिमाग में पहले से ही उसके बारे में अच्छा हो। तो मैंने अपने परिवार के सदस्य और कुछ दोस्तों के नाम कागज पर लिख रखे हैं और बस उदाहरण के तौर पर, और मैंने सोचा ठीक है, मेरे पति की कौन सी बात पसंद आती है। खैर, वो बहुत मिलनसार है और मैं बताऊं क्या, बस वही मुझे पसंद आता है आता है। मतलब बताना चाहूंगी, लोगों में कई गलतियां होती हैं और अगर सचमुच में मिलनसार हैं तब वो अनमोल हैं और सचमुच डेव में दूसरी कोई गलतियां नहीं है, पर वो बहुत आसानी से पहले से ही कहना तय कर लिया था कि इससे कोई और गलती नहीं है, पर वो जल्दी ही घुल मिल जाते हैं। मेरी बेटी लॉरा बहुत अनुकूल है, अपना कार्यक्रम बदलने को तैयार, पसंद है दूसरों के अनुकूल बनना, बहुत अच्छी बात है। जानती है मैं मैं ज्यादा हूँ, योजना भी रखती हूँ, उसकी तरह आसानी से अनुकूल नहीं हो सकती, पर मैं मेरी जिंदगी में ऐसे लोग चाहती हूँ जो अनुकूल हो जाएं। वो अनुकूल हो जाती है। मैं घर पहुंचकर उसे कॉल कर सकती हूँ। जब रात में होटल में पहुंचकर उसे कॉल करती हूँ, क्या तुम मेरे लिए बना दोगी चिली संडे, तब वो कहती है ओह हाँ जरूर, वो तो कर सकती है, तुम्हें कब तक चाहिए, तुम्हारे लिए वो सब इतना आसान है। हमारी दूसरी बेटी सैंड्रा, उसे लोगों की परवाह है। मैं कह सकती हूँ कि वो दयालु आत्मा है जिसे लोगों की परवाह है। हमारा बड़ा बेटा डेविड, अगर उससे कुछ करने को कहूँ वो कर देगा, वो करवा कर रहेगा, उसे दोबारा कहने की जरूरत नहीं पड़ती, फिर से उसे कहना नहीं पड़ता, वो कर लेता है। हमारा छोटा बेटा डैन, जो परिवार का बच्चा है, हालांकि इकतीस साल का है पर बच्चा है, और जानती है छोटा वाला हमेशा आपका बच्चा ही रहता है, परवाह नहीं कि वो कितने बड़े हो जाए, वो आपके बच्चे ही रहते हैं। उसकी एक बात जिसकी मैं तारीफ करती हूँ, उसमें कई चीजें हैं, पर वो अपनी मम्मी को बहुत चाहता है और वो हमेशा मुझे संदेश भेजता रहेगा, लिखेगा मेरी मम्मी से मुझे प्रेम है। तो उसे और कुछ भी करने की जरूरत नहीं पड़ती, उसी में सब कुछ आ जाता है। मेरी राय में वो ये जानता है, इसीलिए वो ऐसा करता है, पर वो मेरे लिए ढाल भी बन जाता है और इससे मैं बहुत ख़ास महसूस करती हूँ। और फिर मेरे चलने वाले कर्मचारियों में कुछ दोस्तों को याद कर रही थी, माइक और पेनी, माइक और पेनी, माइक और पेनी यहीं पर मेरे प्रशासनिक सहायक हैं और जानती हूँ उन पर भरोसा है और ज़िंदगी में भरोसेमंद लोगों का होना बहुत बढ़िया होता है। मुझे कभी चिंता नहीं रही कि वो मेरी पीठ के पीछे क्या कर रहे होंगे या जो नहीं बताना चाहिए वो सब किसी से कहेंगे। तो मैं आपको सिर्फ उदाहरण देती हूँ कि आपको पहचान के लोगों में से कैसे लोग चुनने चाहिए कि दिन में तीन लोग लें, उनके बारे में कुछ अच्छा सोचे। वैसा अगर आप ज़्यादा समय तक करते रहे, अगर प्रेम भरे विचार सोचे, तब भले ही उनका कोई काम आपकी चिंता बढ़ा है जिससे आप चिढ़ जाएं, आप उनके बारे में अच्छी बातें ही करेंगे और उसे भुला देना भी आसान होता है जो उन्होंने कुछ गलत किया होता है आपके साथ। क्या कोई कहेगा आमीन? सब लोग कहे बढ़िया आइडिया Joyce, मैं वैसा ही करूंगी। ठीक है, तो अब हम बात करेंगे आपके साथ नंबर छह, परमेश्वर पर पूरा विश्वास है, चिंता की कोई बात नहीं। हमें परमेश्वर पर भरोसा करना सीखना होगा। हर समय चिंता करना छोड़कर बात को समझना छोड़ना ही होगा। मैं आपको उस मोड़ पर ले जाना चाहूंगी कि समस्या पर आपकी स्वाभाविक प्रतिक्रिया होगी कि परमेश्वर पर भरोसा है। जैसे एक समस्या आई, आप इसके अलावा सबसे पहले कुछ नहीं करते। पहली प्रतिक्रिया आपकी होती है परमेश्वर पर भरोसा है। खैर, आपने सुना काम में छटनी होने वाली है, परमेश्वर पर भरोसा है। उन पर भरोसा है वो मुझे नहीं रखेंगे या नहीं तो वो मुझे बेहतर दे देंगे, परमेश्वर पर भरोसा है। वो आपने सुना स्टॉक मार्केट गिर गया, परमेश्वर पर भरोसा है। डॉक्टर की रिपोर्ट बुरी आई है, परमेश्वर पर भरोसा है। कल पिकनिक की योजना बनाई है, बारिश होने वाली है, परमेश्वर पर भरोसा है। ये कमाल है, आप कितना खुश रहेंगे अगर आप बस सीखे परमेश्वर पर भरोसा करना। आप कहेंगे खैर मैं क्या कर सकती हूँ, चिंता तो लगी रहती है। खैर, आप कभी वैसा मत करना। मैं आज आपसे माँ की तरह बातें करूंगी। मैं यहीं पर बैठकर आज रात आपको कैसे सोचना है वो भी सिखाऊंगी। आप ये फिर नहीं कह सकेंगी कि मुझे चिंता तो लगी रहेंगी। आप कहेंगी मुझे चिंता नहीं है, आपकी जिंदगी के साथ मैं परमेश्वर पर भरोसा करती हूँ। मैं चिंता क्यों नहीं करती? क्योंकि चिंता बेकार है। बस मैं खुद को ही परेशान करूंगी और उससे कुछ भी नहीं होगा।
चिंता उस आधे पहिए वाले कुर्सी पर बैठकर हिलते रहने जैसा है। आप उसमें व्यस्त रहते हैं पर कहीं नहीं पहुंचते। दिन के खत्म हो जाने पर भी आप वहीं बैठे रहते हैं जहां पर आपने बैठकर शुरुआत की थी। और चिंता बस ऐसी ही है। चिंता आपको कष्ट देती है, चिंता आपको बीमार करती है, वह आपके स्वास्थ्य के लिए हानिकारक है। एक शोधकर्ता ने कहा है कि सत्तासी प्रतिशत बीमारियां हमारी गलत सोच से जुड़ी हैं। इसका ये मतलब नहीं कि लक्षण असली नहीं है। इसका ये मतलब भी नहीं हुआ कि बीमारियां भी असली नहीं हैं, लेकिन परमेश्वर ने हमें वैसा तनाव झेलने को नहीं बनाया। वैसा मानसिक तनाव शायद कठोर परिश्रम का एक एक मुश्किल दिन स्वास्थ्य के लिए ठीक रहेगा, पर चिंता और तर्क का पूरा दिन आपको सोकर पूरी तरह खाली कर थका देगा। अब पवित्र पुस्तक कहती है चिंता न करो। पवित्र पुस्तक यही कहती है कि चिंता न करो, कल की चिंता मत करो। चिंता मत करो कि तुम क्या खाओगे, क्या पीने वाले हो, क्या तुम पहनने वाले हो। पहले परमेश्वर के राज्य को खोजो, उसकी धार्मिकता को, उसी के साथ बाकी चीजें भी तुम्हें दी जाएंगी। कल की चिंता में आज को मत गुजारो, क्योंकि क्योंकि कल भी पर्याप्त समस्याएं लाएंगी। हर दिन संभालने लायक ही होगा, पर धन्यवाद है कि परमेश्वर हम पर उस दिन को संभालने लायक अनुग्रह हर रोज करता है। ये वही सिद्धांत है जब इजरायली वीराने में घूम रहे थे और हर सुबह जब चमत्कारी भोजन मन्ना स्वर्ग से बरसा, पर वो सिर्फ एक दिन के लिए ही पर्याप्त था। उन्हें कहा गया कि अगर उन्होंने ज्यादा बटोरा तो वो गल कर बसाने लगा था। और कई बार लोग कहते मेरी जिंदगी बसा रही है। खैर, आपकी जिंदगी बसाने लगेगी अगर आप कल की चिंता करने लगेंगे। हमें परमेश्वर पर भरोसा करना होगा। क्या एक दिन में एक बार कल को समझना छोड़ दीजिए। आज के लिए परमेश्वर का धन्यवाद। जान लीजिए जो आपको आज करना है, जो भी करना है, वो काम वो आपको देगा। अब मैं पूरी रात बैठकर कहूं कि चिंता नहीं, चिंता नहीं, चिंता नहीं, चिंता नहीं, चिंता नहीं, चिंता नहीं, और आप सब मुझसे सहमत होंगे कि ये एक अच्छा विचार है। फिर आप लोग घर जाकर चिंता करेंगे। तो मैं एक व्यवहारिक व्यक्ति हूं, परमेश्वर के पास अक्सर जाती हूं। ठीक है प्रभु, मैं फिर चिंता के बारे में उन्हें सिखाऊंगी। मैं उनसे क्या कहूं जिससे उन्हें समझ आए कि वो टिके रहे, एकदम पार हो जाएं। और मैं बताती हूं मुझे जिंदगी में क्या मिला। मैं ये एक ही बात जानती हूँ जो एकदम सटीक और मतलब की लगेगी। मेरी राय में हम चिंता करना तभी ही छोड़ेंगे जब हम उसे पर्याप्त समय तक करके समझ जाएंगे कि उससे कुछ भी नहीं होने वाला। आपको उससे शायद पांच साल लगे या शायद दस साल लगे। उम्मीद है कि आपको ज्यादा समय न लगे। मुझे तो उससे में चालीस साल लग गए थे। उम्मीद है आप मुझसे चतुर हों, पर ईमानदारी से मुझे तो इसके लिए लगातार कोशिश करनी पड़ी। मेरी राय में कई बार हम खुद में डूबे रहते हैं और ये सोचने लगते हैं कि हम अपनी समस्याओं पर ज्यादा सोचें तो उन्हें समझ जाएंगे, पर सच तो ये है कि कई बार लगता है कि समाधान है पर कुछ भी समझ में नहीं आता। हम जानते ही नहीं कि हमें कुछ नहीं आता। ज्यादा बेहतर होता है कि हम परमेश्वर को ही कुछ दिखाने का इंतजार करते, जब हमें पूरा यकीन है कि हमारे मन में सही बात है और इसी बीच में हमें परमेश्वर पर भरोसा है। चलिए देखते हैं नीति वचन तीन तीन पांच। मैं आपसे बातों को समझने के लिए कह रही हूं। क्या यहाँ पर आज ज्यादातर लोग मौजूद हैं जो इसे समझना चाहेंगे? मैं क्या कहने वाली हूं इस बात को? मैं क्या करूंगी, मैं क्या करूंगी, मैं क्या करूंगी, मैं क्या करूंगी? मेरा तो ये मानना है कि यहाँ पर कुछ खास दानव है जिन्हें भेजा गया है हम सब के लिए एक, और वो यहीं बैठे हैं और कान में फुसफुसाते हैं, तुम क्या करोगी, तुम क्या करोगी, तुम क्या करोगी, तुम क्या करोगी, तुम क्या करोगी। और अगर उन्हें आपसे प्रतिक्रिया नहीं मिलती तब वो आपके दोस्त के जरिए बात करेंगे। खैर, तुम क्या करोगी, तुम क्या करने वाली हो? लोगों की मूर्खता भरी बात सुनकर हैरान हो जाती हूं मैं। वो आपकी समस्या का बढ़ावा क्यों करते हैं? आप अपनी समस्या को भुलाना चाहते हैं और वो बढ़ाते रहते हैं। हम अपने शहर के अखबारों में अलग-अलग बातों पर अलग-अलग खतरे पढ़ते रहते हैं और मैं कहूंगी हैरान होती हूं कि मेरे बारे में लिखना चाहते हैं। मैं तो नहीं सोचती कि मैं उतनी महत्वपूर्ण हूं कि वो मेरे बारे में कुछ लिखे अखबारों में, पर लिखते रहते हैं और मैं देखती हूं। तो छाप दिया। तो किसी ने कहा कि दूसरे दिन मैं तो बस जानती है कुछ खुशनुमा कर रही थी, मैं बस अपने नाखून बनवा रही थी। लड़की ने कहा, आप तो आजकल काफी सुर्खियों में छाई हुई है। मैंने कहा, ओह सच में? ओह अच्छा, मैंने तो उस पर ध्यान नहीं दिया, मुझे तो पता नहीं था। तो उसने बातचीत की शुरुआत की और मैंने कहा, जानती हो क्या, मैं अपने मशहूरी की जिम्मेदार नहीं हूं, वो परमेश्वर हैं और अगर वो मेरे बारे में बातें करना चाहेंगे तो मेरी बातें करने दीजिए। मैं अपना दिन जानती हूँ, मैं जानती हूँ मैं कौन हूँ और मैं उन सब बातों में अपना समय बर्बाद नहीं करूंगी। मैं उस जगह तक पहुंचने में लंबा वक्त नहीं बिताना चाहती, मैं परेशान नहीं होना चाहती। वहां जाकर संपादक से बात करने को तैयार थी मैं मैं इसके लिए भी तैयार थी और उसके लिए भी। और जानती हैं क्या, इस सबसे मेरी परेशानी बढ़ी और शैतान बस हंसता रहा। जानते हैं क्या, अब मैं हंसकर शैतान को परेशान करती हूँ। दूसरों का आपके बारे में बात करना अच्छा नहीं लगता, पर आज रात मैं आपको बताना चाहूंगी कि उसकी चिंता करना आपका काम नहीं है, क्योंकि आप अपने मशहूरी के लिए जिम्मेदार नहीं हैं, परमेश्वर हैं। अगर आपने उन्हें अपने नाम का जिम्मेदार नहीं बनाया तो आज रात वैसा करिए, प्रभु मैं आपको प्रतिष्ठा देता हूँ। लोग जो मुझे कहते हैं मैं उसके बारे में सोचकर जीवन नहीं बिताना चाहता, मैं आज़ाद होना चाहता हूँ। आपको जो ठीक लगे मेरे बारे में लोगों से कहलवाइए, मुझे इसकी बिल्कुल भी परवाह नहीं है, मुझे आप पर भरोसा है। क्योंकि मैं कह सकती हूँ कि कोई हर समय कुछ न कुछ सोचता ही रहेगा। भरोसा करो, सहारे रहो, भरोसा रखो और परमेश्वर पर आत्मविश्वास रहे पूरे दिल के साथ। क्या और क्या मेरा दिमाग, प्रभु पर पूरे दिल और दिमाग से भरोसा रखो और अपने अंदाज और समझ पर यकीन न रखना। जानते हैं क्या, मैं जानकर आरामदेह रहने को उत्साहित कर रही हूं। दरअसल अनसुलझे सवालों का होना भी परमेश्वर पर भरोसा का हिस्सा है। तो कईयों के पास सवाल हैं जिनके जवाब चाहिए, पर अगर वो जवाब मिल जाए तो परमेश्वर पर भरोसा करने की जरूरत नहीं। तो अगर आप जिंदगी के उस मोड़ पर हैं जहां जवाब नहीं है, तब आपके पास परमेश्वर पर भरोसा करने के लिए काफी कुछ है। किसी ने मुझसे उस दिन कहा था कि ये रोज सुनती हूँ, दरअसल वो मेरे कर्मचारियों में से ही कोई था और एक परमेश्वर का बड़ा भक्त था, पर उस वक्त जो हालत थी उसने कहा, खैर जानती हैं क्या, इसमें परमेश्वर पर भरोसा रखने के अलावा कुछ नहीं। और वैसा मैंने कई बार कहा है, कई लोग वैसा कहते हैं, पर जब उन्होंने वैसा कहा मैंने सोचा, जानते हैं क्या, शर्त या इस वक्त परमेश्वर चिंतित होंगे। खैर परमेश्वर पर भरोसा रखने के अलावा हम कुछ नहीं कर सकते। जैसे यह हमारे रात का आखिरी प्रयास था, हमने बाकी सब कुछ कर लिया और अब हमारे पास कोई चारा नहीं बचा परमेश्वर पर भरोसे के अलावा। और मुझे नहीं लगता कि शायद उनका यही मतलब था, पर मेरी राय में हमें ऐसी बातें करने का तरीका बदलना चाहिए और समझना चाहिए कि हमारे पास परमेश्वर पर भरोसा रखने का सबसे बड़ा अधिकार है। परमेश्वर पर भरोसा ये पहचानना कितने सम्मान की बात है। भले ही जो भी समस्या आपकी जिंदगी में हो, मैं परमेश्वर पर भरोसा करता हूँ। परमेश्वर को मुझसे प्रेम है, मुझे डर में जीना नहीं है। परमेश्वर मेरी ओर से है और मैं परमेश्वर को अपनी समस्या सौंप चुका हूँ। अपनी परवाह छोड़कर परमेश्वर मेरी हालत सुधारेंगे। मैं तो जिंदगी जी रहा हूँ। मैं नहीं जानती आपका ऐसा सौदा और कहाँ मिलेगा। एक बात बताती हूँ, अगर हमने सुना कि कस्बे में एक कंपनी है जिसे 500 डॉलर हम दें और वो हमारी सारी समस्याएं ले लेंगे, मतलब हम बस इतने ही मूर्ख हैं, हम कतार में लगकर पैसे चुकाएंगे, उन्हें अपनी समस्याएं देंगे और वैसा इस उम्मीद में करेंगे, हताशा की उम्मीद में कि बात बन जाए। और हम अंदर जाएंगे, उनसे कहेंगे ये मेरी समस्या, ये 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 ये, और इन सभी को दे रहा हूं, ये रहे मेरे पांच सौ डॉलर, इन्हें भी रखिए। कृपया आप पैसा परमेश्वर के साथ करें मुफ्त, हर रोज। पर उनके महान हाथों के आगे हमें विनम्रता से जाना होगा। पवित्र पुस्तक पतरस में कहती है, परमेश्वर के महान हाथों में विनम्र रहो, जिससे कि वो समय आने पर तुम्हें ऊपर उठाएगा। और अगले ही वचन में कहती है, अपनी सारी चिंता उसी पर छोड़ो क्योंकि उन्हें तुम्हारी चिंता है। हम तब तक चिंता करना नहीं छोड़ेंगे जब तक हमें घमंड होता है कि हम अपनी समस्या को सच में सुलझा सकते हैं। तो अगर ये आपकी समझ में नहीं आया कि मैं आपको कुछ बताना चाहूंगी और मैं किसी का अपमान यहाँ नहीं करना चाहती और यही कि लोगों से बातें नहीं कर रही, टेलीविजन पर मुझे देखने वालों से कह रही हूँ जो सीडी सुन रहे हैं, डीवीडी देख रहे हैं, आप अपनी जिंदगी चलाने लायक चतुर बिल्कुल भी नहीं हैं। और मैं भी नहीं हूं। परमेश्वर हमारी देखभाल करना चाहते हैं। हमारे रुकने तक वो शुरू नहीं करेंगे। आपने मेरी बात सुनी? अपनी सारी चिंताएं उस पर छोड़ो क्योंकि उन्हें तुम्हारी चिंता है। हम अपनी देखभाल करना छोड़ दें तो वो हमारी देखभाल करना शुरू कर देंगे। तो सुझाव दूंगी कि खुद की देखभाल से निवृत्ति लें, निवृत्ति होने का जश्न मनाएं और जिंदगी का आनंद लें। लोग निवृत्ति पाने को उत्सुक रहते हैं। खैर मैं बताऊं क्या, मुझे खुशी है कि मैं अपनी देखभाल करने से निवृत्त हो गई। चिंता करने से कुछ नहीं मिलेगा, पर उससे परेशान तो हो ही जाएंगे। ये आपको चिड़चिड़ा बनाएगा, आपके मेलजोल में मुश्किल पैदा करेगा, तेजी से उम्र बढ़ाएगा, हर तरह की स्वास्थ्य की समस्याएं पैदा करने लगेगा और इससे जरा भी भला नहीं होगा। खैर अब मैं क्या करूं, चिंता तो लगी रहती है। आप ये मत कहिए, नई स्वीकारोक्ति है, मुझे चिंता नहीं है, मुझे चिंता नहीं है। उसे दिन में सौ बार कहिए, मुझे चिंता नहीं है, मेरा भरोसा परमेश्वर में है। समस्या की पहली प्रतिक्रिया परमेश्वर पर भरोसा है। खैर प्रार्थना की शक्ति में मैं विश्वास करती हूं और आप भी करते हैं। जानती हूं शायद आप में से कईयों को विचारों की समस्या होंगी, इसलिए मैं अभी प्रार्थना कर रही हूं। विश्वास है कि उससे आपको जरूर मदद मिलेगी, तो आप भी ये प्रार्थना कीजिए। परम पिता, हम यीशु के नाम पर आए हैं, इसी नाम से प्रार्थना दी गई है, इससे हम फौरन आप तक पहुंचते हैं। तो इस समय हम आपके सामने ही हैं। हमारे हर एक दर्शक का दिमाग नया करने में मदद कीजिए।
इसलिए मैं प्रार्थना करी उन्हें नुकसान पहुँचाने वाली बातें उनके दिमाग में हो तो उन्हें अनुग्रह दीजिए प्रभु, जिससे वो गलत विचार डुबा सके और कोई फायदे की और भली सी बात का चुनाव करे। सोचने और उस पर ध्यान लगाने के लिए उन्हें ये बताइए कि आपकी मदद से ये संभव है, वो कर सकते हैं। Yesu के नाम से आमीन। परमेश्वर आशीष दे, आप अच्छा जीवन बिताएँ।
Joyce Meyer Ministries में आप हमारे लिए कितने अहम हैं, इसका आपको अंदाजा नहीं। हम आपके आभारी हैं और हम धन्यवाद करते हैं अपने सब मित्रों और सहयोगियों का कि उन्होंने इस विश्वव्यापी सेवकाई को संभव बनाया। मिलकर हम भूखों को खिला रहे हैं, गरीबों को पहना रहे हैं और कई देशों में सुसमाचार पहुंचा रहे हैं। कृपया हमसे संपर्क करें या विजिट करें jmmindia.org पर। आज ही अपनी प्रार्थना के अनुरोध बताने के लिए, हमारे साधनों के बारे में और जानकारी और Joyce की सभाओं का शेड्यूल जानने के लिए और हमारे सहयोगी बन जाएं दुनिया भर में मसीह का प्रेम बांटने के लिए।